Hello friends, welcome to moms and kids. Friends, winter season चल रहा है और ऐसे मौके पे बच्चों की अक्सर तबीयत ख़राब हो जाती है। उन्हें सर्दी, जुकाम, बुखार ऐसी प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी हो जाती हैं जिससे उन्हें हमें बहुत ज़्यादा संभाल के रखना पड़ता है। तो अगर हम उन्हें बाहर की दवाइयाँ ना देके, डॉक्टर को ना दिखा के, घर में ही जो दादी माँ के नुस्खे होते हैं उन्हें अपना के अगर उनका इलाज करें तो वो ज़्यादा बेटर होता है, तो जिससे कि उन्हें कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है और वो जल्दी ही ठीक हो जाते हैं। तो इसके लिए आज मैं आपको एक तेल बनाना बताऊंगी जिसे हम घर में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं और जो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए लिया है मैंने सात से आठ बादाम, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और एक चम्मच अजवाइन। इन सात तीनों चीज़ों को हमें ले लेना है। इन्हें लेने के बाद हमें बादाम को कूट लेना है, बारीक कर लेना है और लहसुन को काट लेना है ताकि जब हम इसे तेल में डालें तो इसका पूरा पूरा असर हमें, जो भी इसके बेनिफिट्स हैं वो हमें पूरे पूरे मिल सके। इसलिए हमें ऐसा कर लेना है इसे। अब हम एक कढ़ाई में थोड़े बड़े बर्तन में ही लें ताकि जब हम अपनी चीज़ों को इसमें डालें तो तेल थोड़ा सा ऊपर आता है तो उसे थोड़ी सी स्पेस रहे, तो इसके लिए हमें थोड़ा बड़ा बर्तन ही लेना है। अब अपने हमें ये 200 ग्राम के करीब Sarso Ka Tel, Mustard Oil भी जिसे हम बोलते हैं, उसे ले लेना है। फिर उसमें हम अपने लहसुन को मीडियम आंच पे ही हम अपने तेल को रखें, उसमें अब अपनी लहसुन को डाल देंगे। जो हमने अपना बादाम कूट के रखा है उसे डाल देंगे। सब कुछ हमें बिल्कुल मीडियम आंच पे ही करना है, धीरे धीरे ही होता रहे। और जो अजवाइन है उसे भी डाल देंगे। इन तीनों चीज़ों को इसे डालने के बाद धीरे धीरे ही इसे हम थोड़ा पकने देंगे। इस धीरे धीरे ये पकता रहेगा, थोड़ा सा सुनहरा लाल सा हो जाएगा। बस उतना ही हमें करना है, बहुत ज़्यादा इसे जलाना नहीं है, या आधा हुआ हो तो ही बंद कर दें ताकि जो तेल में जो गर्मी होगी उसके अकॉर्डिंग भी वो थोड़ा सा और ज़्यादा हो जाएगा। जब तक तेल हमारा ठंडा होगा वो हमारा सुनहरा हो जाएगा। बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है हमें, धीरे धीरे इसे पकने देंगे। 10 से 15 मिनट में हम इसे छोड़ इसे छोड़ देंगे और बीच बीच में थोड़ा सा चलाते रहेंगे, जिससे कि जो लहसुन, अजवाइन और बादाम के जो भी बेनिफिट्स हैं वो हमारे तेल में आ जाएं। Sarso Ka Tel भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, आप चाहें तो इसकी जगह तिल का तेल भी ले सकते हैं। ये देखिए थोड़ी देर में ये थोड़ा सुनहरा हो गया है। इसे अब हम बंद कर देंगे गैस को ताकि ये थोड़ा सा और पक जाएगा और ठंडा भी हो जाएगा और जो भी उसका असर है वो तेल में आ जाएगा। अब इसे छान लेंगे और इसे छानने के बाद आप एक शीशी में रख लें और जब भी आपको यूज़ करना है तो थोड़ा सा लीजिए, उसे गर्म करिए और बच्चे की छाती पे, पीठ पे, पैरों के तलवे पे इसे अच्छे से मालिश कर दें ताकि इसकी गर्मी बच्चों को मिल सके और उन्हें ढक के सुला दें ताकि वो आराम कर सकें। ऐसा करने से ये होगा कि जो भी चीज़ों की गर्मी है वो बच्चों के अंदर जाएगी और उनकी ठंडक को दूर करेगी और वो ठीक हो जाएंगे जल्दी ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.